दोस्तों, क्या होता है जब आप दूसरे के वीडियो को कॉपी करते हो तो आपके साथ क्या-क्या होता है, लेकिन आपको कुछ पता नहीं चलता है। इस जानकारी को आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा, आप लोग अंत तक बने रहेंगे। चलिए बिना देर करते हुए इस वीडियो को मैं शुरुआत करता हूं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, अगर आप एक नए क्रिएटर हो और अगर आप अपने YouTube पे अगर वीडियो डाल रहे हो और यदि अगर आप किसी दूसरे का कंटेंट यानी वीडियो को अगर आपने अपने चैनल पे पोस्ट किया है तो आपको कुछ पता नहीं चलेगा कि मेरे YouTube channel पे क्या हुआ है। वो चीज़ आपको कैसे पता चलेगा कि मेरे चैनल पे क्या-क्या हुआ है, वो सारी एक्टिविटी आपको पता चलेगा मेल के ज़रिए एंड वाई टी स्टूडियो के ज़रिए आपको पता चलेगा कि मेरे चैनल पे और मेरे वीडियो पे क्या-क्या नोटिफिकेशन आया है, इसके साथ मेल में क्या बता रहा है, वो चीज़ आपको जानकारी मिलेगा। चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने अगर अभी तक मेरे वीडियो को देखा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही दोस्तों को भी शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें पता चल सके कि मैं किस तरीके से कंटेंट आप लोग के बीच प्रोवाइड कर रहा हूँ, आपको सही लग रहा है या नहीं, इस चीज़ की जानकारी आपको मिलेगी और हमें भी पता चलेगा कि हमें क्या कमी है, मेरे अंदर क्या कमी है और मैं क्या नॉलेज आप लोग के बीच प्रोवाइड कर रहा हूँ। वो सारी जानकारी एक कमेंट ही ऐसा चीज़ है जो हमें पता चलेगा और आपको भी पता चलेगा कि इसके बारे में आखिर कैसे जानकारी क्या-क्या करना होता है।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले वाई टी स्टूडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ जिस वीडियो को मैंने अपलोड किया है उस वीडियो को यहाँ से आप कंटेंट में जाएंगे। मेरा ये लॉन्ग वीडियो था, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का कॉमेडी वीडियो मैंने कॉपी किया था। सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने ये एक्सपेरिमेंट किया है कि किस तरह से यूट्यूब पे अगर आप दूसरे का वीडियो कॉपी करते हैं तो आपको कैसे क्या-क्या चीज़ वो दिखाई देगा। सबसे पहले तो आपको यूट्यूब पे ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देगा ही नहीं। तो वाई टी स्टूडियो को आप जैसे ही ओपन करोगे आपके सामने इस तरह का देख सकते हैं, आपको copyright का ऑप्शन और रेड वाला ये सिंबल आपको दिखाई देगा। बस सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे वीडियो के ऊपर ना कोई व्यूज़ आया है इसमें और ना ही कुछ आया है। इस पर जैसे ही आप ज़्यादा क्लिक करोगे अंदर जाओगे, जैसे ही वीडियो के अंदर और भी क्लिक करोगे तो यहाँ पे ओवर व्यूज़ में कुछ नहीं दिखा रहा है, रिच वगैरह कुछ नहीं होगा। यानी कि ये चीज़ आपको आपके YouTube channel पे दिखाई दे रहा है कि ये वीडियो मैंने अपलोड किया है, लेकिन अगर दूसरा कोई व्यक्ति अगर आपके चैनल पे जाके इस वीडियो को देखता है तो असल में वहाँ पे ये वीडियो होता ही नहीं है। ये भी एक फैक्ट बात है, तो इसको आपको जानना ज़रूरी था। चलिए अब मैं मेल के ज़रिए आपको बताता हूँ कि आखिर मेल हमें किस तरह से भेजा गया है, यूट्यूब ने किस तरह से मेल भेजा है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। मैं सिंपली यहाँ से बैक आ जाता हूँ और आपको मेल दिखाता हूँ कि मेल पे कैसे क्या-क्या भेजा है यूट्यूब ने मेरे साथ, जो कि आपको बताना ज़रूरी है ताकि आपको समझ में आए। देख सकते हैं इस तरह का मेल आया है, you your video is block, इस तरह से वीडियो इज़ ब्लॉक. मैंने इस तरह का टाइटल रखा था, साला छोटी गंगा बोल के नाले में कुदा दिया, बोलो कौवा बिरयानी कॉमेडी सीन्स, इस तरह का आएगा। हाई सनकन है, मेरे चैनल का नाम था सनकन है। Copyrighted content has been detected in your video, साला छोटी गंगा बोल के नाले में कुदा दिया, ऐसे करके कुछ वीडियो था। देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, content use run movies comedy scenes, यानी इस तरह का कंटेंट था। कंटेंट का जो ऑनर है वो यूसीपी है और कंटेंट टाइप ऑडियो वीडियो दोनों मैंने कॉपी किया है यहाँ से। इम्पैक्ट ऑन वीडियो, यानी वीडियो पे जो हमारा प्रभाव पड़ा है वो क्या किया है, यूट्यूब ने इसे ब्लॉक कर दिया, ग्लोबली ब्लॉक कर दिया और नीचे लिख दिया है leave the video as is if you are fine with restriction on the video, edit out of segment, इस तरह से मेल आया है। अगर आप इसमें, अगर आप यूज your all action, यानी एक दो तीन चार, अगर ये चारों एक्शन आप लेना चाहते हैं इस तरीके से आप यहाँ पे ले सकते हैं एक्शन, व्यूज ऑल एक्शन यहाँ से। लेकिन इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा result your video has been block and can no longer be play played on YouTube, this is not a copyright strike, यानी यूट्यूब कह रहा है मैंने आपको copyright स्ट्राइक नहीं दिया है and does not affect your channel, आपके चैनल पे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप ये जो कंटेंट आपने जो डाला है वो copyright कंटेंट है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये सारी चीज़ मैंने बता दी है।
यूट्यूब वीडियो से रिलेटेड जो भी जानकारी थी मैंने आप लोग के बीच शेयर किया। जो भी जानकारी मेल के ज़रिए मिला हमें, वाई टी स्टूडियो से जो जानकारी मिली मैंने आपके बीच शेयर किया। और आपको मैं ये बता दूं कि लास्ट में मैं जाते जाते आपको ये एक चीज़ और मैं बता दूं, दूसरे की कंटेंट को कॉपी ना करें ताकि आपको बहुत सारी दिक्कत आएगी, मोनिटाइज में प्रॉब्लम होगा आगे चल के। इसीलिए खुद का कंटेंट बनाओ और खुद मेहनत करो, अपने अपने बलबूते करो जो भी करना है यूट्यूब पे। फिर मिलेंगे आप लोग के साथ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।